क्या यह परिशानी आपके साथ भी है कि आपको अपने बच्चे के दो या तीन साल के इनिशल स्टेज पर समझ में नहीं आता कि इसको किस तरीके से ट्रीट किया जाए किस तरीके से इसको लाइफ की ऐसी सीख दी जाए जो कि फ्यूचर में आने वाली है और इसको बहुत जाते हैं और कोई बहुत लेट बनते हैं तो उस केस में होता क्या है कि हमें इस जिन्दगी के अफरा तफरी में नहीं पता होता कि हम अपने बच्चे को ऐसी क्या पांच सीजे समझाएं जो कि इसकी लाइफ के लिए सबसे जादा इंपॉर्टन्ट हो सकती है फ्यूचर मे आज ये वीडियो इसी के उपर है और आपको बहुत ध्यान से समझना है कि आज संड़े के दिन आपने सिर्फ और सिर्फ दस मिनट इस वीडियो को दे दिया तो आपकी लाइफ का बहुत बड़ा प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा और आपको स्टेप बे स्टेप समझ में भ जरूरत है और ना ही आपको कोई स्पेशल गार्डियन की जरूरत है जो कि इसको करवा सके लेकिन सिर्फ और सिर्फ पांच चीछे आपको टाइम प्र टाइम सिखानी अपने बच्चे को सबसे पहला पॉइंट अपने बच्चे को इमोशनल स्टॉंग बनाया जाए उसको कंट्रोल बहुत अच्छे तरीके समझाया जाए कि जभ भी हाप इमोशनल हो आपकी emotions किस तरीके से कहां पे पे किस लेबल पे होने चाहिए यह आपकी life का इतना important part है उस बच्चे को आपको समझाना है कि आपको कई बार अपने emotions पे कंट्रोल करना पड़ता है कई बार हमें अपने emotions के साथ ही चलना पड़ता है कई बार अपने emotional हो करके decision लेना पड़ता है बट उस emotional हो करके आप कैसे सही decision ले सकते हैं ये सबसे important part दूसरा सबसे important point है कि अपने बच्चे को bounce back करना सिखा है क्योंकि देखो 24 के अंदर parent बहुत ही जल्दी अपनी चीजों को अपने लिए बहुत result मांगते हैं और ये सोच रहें कि आप इसको डेड़ साल में दो साल में स्कूल में डाल दिया जाए बच्चा बहुत जल्दी पढ़ाए करें जो कि future में हो सकता है उसका depression का शिकार बन सकता है तो आप उसको bounce back करना सिखाए अगर वो हारता है तो ये समझाए कि आप हारे हैं इससे matter नहीं करता आपका result क्या है it doesn't matter आपने काम किस तरीके से किया ये सबसे important part है और ये चीज़ आपने अगर सिखा दी अपने बच्चे को तो बहुत जल्दी अपने आपको एक established boy, man या फिर एक अच्छा इंसान बनता हुआ देखेगा तीसरा most important point है कि time to time अपने relatives के साथ ये एक नया point मेरी तरफ से add है कि अपने relatives के साथ किस तरीके से आप tackle करवा सकते हैं बच्चे को कई बार क्या होता है कि आपके so-called relatives आपको हमेशा आपके बच्चे को हमेशा negatively कोई भी चीज negative progress करते हैं जिससे कि आपके बच्चे के mind में कहीं न कहीं ध्रना की भावना जग जाती है एक प्रकार से या उनमें शौफ आ जाता है या फिर उनके अंदर एक जनन आ जाती है औ और उसको गलत रहा दिखाते हुए उसको इस तरीके से बताया जाता है जो आप नहीं समझ पाते हैं एकदम से आपको यह observe करना होगा किस तरीके से आपको बच्चा बहुत ज़दा चड़चड़ा हो रहा है और बहुत ज़दा परेशानी आपको दे रहा है तो यह आपको यही दइखना है कि किस तरीके से आप अपने बच्चे को सो कॉल रिष्टेदरों से डील करना से थजह आएंगे क्योंकि आप इन लोगों से डील कैसे करें क्योंकि आपका कोई भी अपना नहीं है लेकिन आपको सिर्फ यह चीज सिखाना है कि सब के साथ मिलके रहना है लेकिन दिमाग के साथ पॉर्ध पॉइंट ऐसे टाइम टो टाम अपनी फ्रेंडशिप अपनी रिलेसिशिप आउटसोड़ इड़ने हो, किस तरीके से बिल्ड करनी है किस तरीके से deal करना है बच्चे को हमेशा calm and cool बनाए ज़्यादा aggression के साथ उनके साथ पेश मता है क्योंकि कई बार मेरे साथ भी आस होता है कि मैं भी बहुत ज़्यादा aggressive होता हूँ उन्हें बच्चे के साथ जो कि फिर बाद में मुझे feel होता है कि ये सही way of सबसे ज़्यादा important है कि goal achievers बनाए बहुत छोटी छोटी से goal बनाए और उसको एक परकार से बहुत ज़्यादा उत्सुप करें कि जब वह goal को किसी को अचीव करता है तो उसको एक real happiness मिलने चाहिए गोल यह नहीं कि बहुत बड़ा गोल बना लिया उस goal को किस तरीके से डिवाइड करना है सब्स आपने आप तीन साल का बच्चा है और आप उसके साथ में बैठे हैं एक रोटी खिलाने के लिए तो जब वह एक बाइट खाता तो उसको और ज़्यादा अप्रिशेट करो व यह बहुत ज़्यादा उसके लिए अच्छा होसा है